बार बार कहा कि हाथ उठाओ तालिया बजाओ इस भजन में मैं नहीं कहूंगा कि अब हाथ उठाओ तालिया बजाओ आपकी मर्जी हो ताली बजाना नहीं मर्जी हो मत बजाना बैंजी बैड़ जाओ बैंजी यह मेरी तरफ से आखरे पुष्प बाबा के चरणों में श्याम नाम की पगली यह कोई भजन नहीं है यह बिलकुल साक्षात परचा है बाबा का साक्षात कहानी है जिसका कोई नहीं होता उसका यह होता है एक ऐसी औरत जिसने जिन्दगी में कभी कोई दुख नहीं देखा दुनिया के सातों सुख जिसकी चोखट पर हमेशा पहरेदारी करते थे अरजिस वरत ने कभी किसी भगवान को नहीं मनाया लेकिन कहते हैं न जब समय का काल चक्र बदलता है तो सब कुछ पलड़ जाता है बाई साब यह बंद कर दो या रहा तो फिर मैं नहीं काऊंगा आप अगर वेवस्ता नहीं बनाऊगा तो यह पगली नहीं का पाऊंगा मैं एक दिन ऐसा आया कि उसका सब कुछ खतम हो गया दुखो का अंबार तूट पड़ा पती कोड़ी हो गया दर्बदर हो गई सडक पर मारे मारे फिरने लगी लोगों ने उसे संग्या दे दिया पगली पगली पथर मारने शुरू कर दिये और आखिर में किष्टि शाम भक्त की नजर उस पर पड़ी और उसने उसे रस्ता बताया कि फागुण का महिना है शाम बाबा के दरवार में लाखों लोग निसान लेकर जाते हैं ध्वजा लेकर जाते हैं कि तुम एक ध्वजा लेकर बाबा के दरबार में जाओ और बाबा को एक निसान चढ़ा दो तुम्हारा लुटा हुआ सब कुछ बिल जाएगा कि आई ये बिल्कुर सची कहानी ये भजन मैंने 1995 में आज से 23 साल पहले गाया लिखने वाले ने लिखा था कहा था कि सची कहानी है लेकिन 2005 में हर्याना में मैं किर्टन करने गया जब हम गाड़ी से उत्रे एक आदमी आया और पूरा लंब लेट साक्ष्टान जमीन पर लेट गया और सिर्फ ओड़ने लगा उसने का संजय भीया आपने जो पगली गाई है उसका जो पगली मेरी पत्नी है और जो कोडी पती था वो मैं स्वयम था हम दोनों पर आधारी थी आपके पगली कहानी है एक-एक सब्द जो आपने गाया वो एक-एक सब्द सही है मुझे उस दिन के पहले वो आदमी कभी नहीं मिला और उस दिन के बाद वो आदमी कभी नहीं मिला कि आये प्रेमियों कि इस वजन को गाने से पहले मैं निवेजन करूंगा सबसे पहले मंडल के सदस्र से कि आवाजाई बंद कर दे दूसरी आप से कि सक्षात कलियू का अवतार है यह बाबा सामने जो बैठ है एक बार में काम बनता है कम से कम इस पगली की दास्तान सुनकर तो आपका विश्वास और मजबूत हो जाएगा यह मेरा माना है ओ बहन ओ बहन जी ओ बहन जी कि देको बाते करना तो आप चले जो आपकी मर्जी हो ताली बजाना मर्जी हो ताली मत बजाना लेकिन एक निवेदन करूंगा बीच में उठकर मत जाना और कोई किसी से बात मत करना क्योंकि अगर इस भजन में वैधान पड़ा तो बाबा को कष्ट होगा क्योंकि एक सच्चे शाम भक्त के कहानी है आईए आईए तू दाता दातार है सुख का है भंडार शरन तेरी में जो पड़ा उसका बेडा पार शाम नाम की लूट है लूट सके तो लूट अंत काल पचता आएगा जब प्राण जाएंगे जूट लूट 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 पती के नाम पे कुर्बान हो जाए जो अरत दुनिया में अपना नाम अमर कर जाए वो अरत पती के लिए जो सब सुख त्याग दे अरत वही है सची नारी वही है सची अरत अरे एक है कहानी कहता हूँ मैं जुवानी अरे एक है कहानी कहता हूँ मैं जुवानी कल युग में चमतकार बाबा शाओ मैं हो गया कल युग में चमतकार बाबा शाओ मैं हो गया जो बेग गया है खाट उसका काम बन गया एक है कहानी कहता हूँ मैं जुवानी कल युग में चमतकार बाबा शाओ मैं हो गया जो बे गया है खाट उसका काम बन गया बंगाल में रहता था एक सेठ दंपती पती था काम देव पतनी सुंदरी सती वैश्यावरती में सेठ ने लुटा दी संपती भिखारी जैसी हो गई ती सेठ की गती वैश्यावरती में सेठ वो तो भोगी हो गया वैश्यावरती में कोड का वो रोगी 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 हो गया सुन्दर धर्वान सतिम्रतावरत करणों की माया लेकिन गलत काम में पढ़कर पती कोड करोगी हो जाता है और अंत में वह वैश्या भी दुद्कार देती है कि मेरे दरवाजे पर तुमारा ठीकाना नहीं है वैश्या के पास जाकर धन संपती लुटाकर सुन्दर सती का पती बदे नाम हो गया सुन्दर सती का पती बदे नाम हो गया जो भी गया है खाट उसका काम बन गया पती का पती का पती बदे नाम हो गया बड़ भाग से सिरिशाम जी का भगत मिल गया बोला भगत जो भिगडी किस्मत बनाईये भागुण में एक बार खाटु नगर जाईये भागुण में पतनी अपन मंगल सुत्र बेच कर लेकर पती को चल पड़ी सिरिशाम के नगर रस्ते में सुन्दरी पड़ी कपापी की नजर बोला व छोड़ कोड़ी को चले रानी मेरे घर चले रानी मेरे घर चले रानी मेरे घर मारे दर बजर फिरती थी वह रहाएं लेकिन राह दिखाने वाला कोई नहीं था एक रोज रास्ते में चलते चलते किसी शाम प्रेमी के नजर पड़ गई उसने आके पूछा बहन क्यों भटक रही हो वो फूट फूट कर रोने लगी का भाई किसमत जब दगा देती है तो ऐसा ही होता है उस भाई ने का मत घबरा बहन खातू वाला शाम बाबा कलियू का साच्छा देव जो हार जाता है उसको जीताता है तू एक निसान भागुण का महीना चल रहा है तू एक निसान बाबा के मंदिर के सिखर पर 16 किलोमेटर पैदर चल कर जाकर चड़ा दे तेरा लुटा हुआ सब कुछ वापस बिल जाएगा उसने का भाई कुछ बचा नहीं अखिर में उसे यादा है कि उसके गले में एक मंगल सुत्र पढ़ाया उसने हाथ लगाया लेकिन मन में आया मंगल सुत्र पती की निसानी होती लेकिन फिर दुसरे पल मन में आया जब पती नहीं रहेगा तो मंगल सुत्र क्या काम आएगा उसने मंगल सुत्र को बेच दिया मंगल सुत्र को बेच दिया रिंगस के लिए टिकट कट आही लेकिन रास्ते में गुरू भागे ने पीछा नहीं छोड़ा इसको यहीं छोड़े चल मेरे साथ मेरे घर तुझारानी बना करनों सत्वा डाद परद शेले का पापी से पत्नी बोले ये कोड़े इनका ले ले पर नारी भोगने का ये अंजाम हो गया चोबे गया है खाटू उसका काम बन गया पापी से पत्नी बोले इनका ले अंजाम हो गया है रिंगस में वो भूखी रही बती को खिलाया भीकारी से ठेला खरीद बांस मंगाया हाँ बांस मंगाया हाँ बांस मंगाया पैसे भी खत्म हो गय कोई काम ना आया साड़ी कपला फाड़ के निशान बनाया हाँ निशान बनाया कई दिनों के भूखे प्यासी बगली अपने कोडी पती को लेकर रिंगस तक पहुच गई रिंगस पहुचने के बाद इतना पैसा भी नहीं बचा कि दोनों पती पती भर पेट खाना खाले जितना खाना आया उसमें एक का पेट भरना भी मुश्किल था यहाँ भी उसने हिंदु धर्म का निर्वा किया हिंदु धर्म में पहले पती को खिलाते उसने सारा खाना अपनी खोडी पती को खिला दिया पत्नी भूखे के भूखे रह गई अब उसे निशान लेना था पैसे भी खत्म हो गए कोई काम ना आया सेकड़ों निशानों की दुकान सजी थी हचारों लोग निशान खरीद रहते पगली ने जाकर लोगों से का भीया मेरा पत्ती भीमार है मुझे भी बाबा को एक निसान चड़ाना मेरे पास फूटी कोडी नहीं मुझे भी एक निसान का टुगणा दिला दो बाबा लेकिन अपने आपको शाम प्रनी कहने वालों ने धक्के मार कर नीचे उतार दिया पैसे भी खत्म हो गई कोई काम ना आया स्अध्य कपल भाड़ के निशान बनाया हा निशान बनाया भागली ने देखा रिगे से खाटू दखा जारो निशान चल रहे है हर निशान में कोई नो कोई रंग लगा है वो बनिया के दुकान पर गई का भाई एक चुट की रंग दे दो मैं अपने निशान को रंग लूँ कोई एक चुट की रंग भी उधार ना दिया हर जिस्म को काटा और निशान रंग लिया हा निशान रंग लिया देखा जो श्याम भग तो ने पगली ने क्या किया देखा जो शाम भगतों ने पगली ने क्या किया निशान पर लहू से शाम नाम दिख लिया शाम नाम दिख लिया शाम नाम बल शाम प्यारेगी खोड़ी को ला रही है एक पगली आ रही है खोड़ी को ला रही है एक पगली आ रही है सिर्शाम भगतों में ये चर्चा आम हो गया जो भी गया है काट उसका काम बन गया में अज्ञार का आम हो गया है सुप्सक्राइब नियुद सेहओं, सुप्सक्राइब बाग डिलगों लिए पता बेदिए, इसमीब डिलगों और आसरी ख़ाता है, तो प्लम्यूम्ट वुटर है तो खाल थी है. चलते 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 पगले धक्य चूर हो गई भूक फ्यासी गीर पड़ी मझे गूर हो गई हमझे गूर हो गई उस घुप नेरी रात में इक आगया बालक बालक ता सिरी कृष्ण तीनो लोक का पालक तीनो लोक का पालक प्गली ने पूछा नाम तो गोपाल बताया पगली को उठा बोद में वो पानी पिलाया सिरिखाटु धाम जाने का रस्ता बताया सिरिखाटु धाम जाने का रस्ता बताया मंदिर तक वो बालक उसके साथ में आया उसके साथ में आया उसके साथ में आया पगली ने समझा बच्चा पगली ने सोचा कोई बच्चा आया, उसे गिरा देखकर उठाया, पानी पिलाया और मंदिर तक पहुचाया, लेकिन सब्सक्राइब पगली ने समझा बच्चा, स्री कृष्ने ने की रख्षा, मंदिर में आकर बालक अंतरध्यान हो गया मंदिर में आकर बालक अंतर ध्यान हो गया जो बे कया है खाट उसका काम बन गया कब आओगे कब आओगे लाज मेरी लुट जाएगी क्या तब आओगे देर ना हो जाए कहीं देर ना हो जाए आजारे मोहन लाज ना लुट जाए देर ना हो जाए कहीं देर मुट जाएगे कहीं देर ना हो जाए ना हो जाएगे डाएट झाए चुट जाएगे देर ना हो जाएगे देर लाएगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 पितो झाल झाल लोगो ने शाम जी को देखा रंग लगाया एक पगली ने स्री शाम जी को खून चड़ाया पगली हुवी बेहोश वो बेहाल हो गई दर बार शाम की लहू से लाल हो गई मजबूर पगली बोली अब खेलो शाम हो ली मजबूर पगली बोली अब खेलो शाम हो ली रंग दूँगी तुझको खून से क्यो शाम सो गया हमने सुना है खाटू में हर काम बन गया हमने सुना है खाटू में हर काम बन गया शाही घटाएं घोर तो बादल गरज पड़े शाही घटाएं घोर तो बादल गरज पड़े चारो दिशा में आधि और तु फान चल पड़े हाथू फान चल पड़े हाथू फान चल पड़े मंदिर के ताल टूट पड़े शाम चल पड़े शिरी शाम चल पड़े शिरी शाल खाटू नरेश की पगली का खून के सरिया रंग बन गया कोड़ी पती भी काम तेव सा बदल गया मंदिर में दोडती हुई वो बैश्या आ गई जितनी ठगी थी दौलत वापिश चढ़ा गई वो वापिश चढ़ा गई वो वापिश चढ़ा गई एक ताढ़ी मूझ वाला पगली को उठाया मस्तक पे हात फेर के जखमों को मिटाया पगली ने आखे खोल के सिर्शाम को देखा सिर्शाम ने बदल दी है दुर्भाग की रेखा हा दुर्भाग की रेखा हा दुर्भाग की रेखा रमेश भक्त गाता, संजय भी ये सुना था, खाटू में सच्चा श्याम जी का धाम हो गया खाटू में सच्चा श्याम जी का धाम हो गया रहा हत मेंने किसी ने कहा कि हात उठाओ तालिया बजाओ ऐसे नहीं पूरे पूरे हात उठालो पूरे न दालिमत बजाने अभी तक जिसने हाथ नहीं उठाया उठा लेना, मैं माइक में नहीं बोलूँगा, सिर्फ आपको कहना है जिसको विश्वास है कि आज भी हिंदुस्तान में ऐसे ऐसे पर्चे मिलते हैं, हाथ उठा कर रखना, और जोड़दार तालिया बजा कर बोलना, जो भी गया है खाट उसका काम बन गया पकली खाट पहुंची अभी खतम नहीं हुआ है, पकली बाबा के मंदर में पहुंची बाबा के माथा टेका उसे लगा एक आवाज आई, मांग बेटी मांग पकली ने का बाबा तेरे दरवार में मेरा सब कुछ आने से पहले लुट चुका था मैं अभागन तेरे दरवार में आई, मेरा तो आप से कोई रिस्ता भी नहीं था पापा जब मेरे पास दौलत थी, अंजान भी मेरा रिस्तेदार था जब दौलत गई, मेरा सगा भी मेरा प्राया हो गया आपके किसी बंदे ने मुझे आपके दरवार में भेजा, कि तू जा तेरा काम मैं जाए लेकिन एक पिता अपनी बेटी के जैसे रक्षा करता है, उससे भी ज़्यादा आपने बेरी रक्षा कर दी बाब मुझे आगन को अपने अपने दरवार में सुहागन बना दिया और मैं क्या मांगू क्या मांगू जी मैं क्या मांगू क्या मांगू जी मैं क्या मांगू शाम प्रभू तुम से क्या मांगो मुझे नहीं पता आप लोग क्या सोचकर खिरतन में बैठे हो मुझे नहीं पता कि जो हम लोगों ने बोला आपने उसे हसी में उड़ाया, मजाक में उड़ाया यह आपने सिर्फ एक फॉर्मेलिटी समझा लेकिन बाबा के दरवार में जूट नहीं बोलता, जूट बोलू तो बाबा मेरी जिन्दगी ले ले इस दरवार में जाकर जो दोनों हाथों को उठाकर कह देता है बाबा, मेरा कोई नहीं है उसका हाथ पकड़ लेता है जूट लेकिन जो मांगों गे इंकार मत करना दिदेना जूट अगर अगर बार बार मना करूँगा तो मेरे बाबा का मान घट जाएगा, इसले बाबा आपका मान नहीं घटाना लेकिन जो मागूंगे इंकार मत करना दी देना लाखो पापी तार दिये सुनते हैं सरकार लाखो पापी तार दिये उसे हैं सरकार छोटी सी अर्जी मेरी कर लेना स्विकार अंति समय जब आए मेरा ग्यारस की वो शाम हो अंति समय जब आए मेरा ग्यारस की वो शाम हो लब पे तेरा नाम हो जै जै सिर्शाम हो किसने किसने इस बात को seriosly लिया है पूरे हाथ उठाओंगा पुरे हाथ उठाना जिसने भी तेख नहीं उठाया जोरदार दालिया पड़ागर बोला लगते तेरा नाम हो। लगते तेरा नाम हो। लाखों पापी थार दिये सुनते हैं सरकार। पड़ो इनको यह सोधा मंजूर है, यह दालिया वजा गरे साथ में, एक जाओ, एक जाओ, एक जाओ कानेया, ओ कनेया कनेया, ओ कनेया, मेरी नईया, कर दी तेरे हवाले, जाने दुखाट वाले कौन-कौन अपनी नाव हवाले करेगा, दालिया वजा करेगा, क्या बोलोगी? लाखों ही कोशिसे की, परिसे चला न पाया, संभली ना मुझसे नईया, तो शरण में तेर आया, हाथ उढ़ालो अरे डग मग डग मग डोला खाए, अरे हर पल मेरा दिल घबराए, दूख कही ना जाए, नईया, तेरे हवाले, जाने दुखाट वाले, तेरे हावाले, जाने दुखाट वाले, तुखाट वाले। अर उसने कहा, बाबा एक सेगेंट भाइया।। थोड़ा यूपी वालो के तालीया भी सुन ले। उसने कहा बाबा आखरी फरमाई अभी चार महिना पहले हमारा एक साथी जिसका जिसकी गरीबी का लोग मजाक उड़ाते थे तालिया बजाक शाम के दरबार में खाटू से डेड़ सो किलोमेटर एक शादी में गया हम लोगों के बीच हस्ता खेलता हाटू के धरती में हस्ता खेलता प्राण दे दिये जिसका दुनिया मजाक उड़ाती थी जब उसकी अर्थि सजाई गई मंदिर से माला आई जो माला बाबा ने पहनी थी वो माला उसको चड़ाई गई शाम बाबा का दुपट्टा आया, अबने आप आया, उसके अर्थी को छड़ाये गया, उस दिन देखा, इससे जादा आमीर दुनिया में कोई नहीं हो सकता, सारी किंदगी दुनिया ने उसका मजा कुणाया, इसने अपनी खोथी में अपने बच्चे की तरह उसको सरुन दिया, इसलिया भाबा, मुझे कुछ दे या मद दे, जाम नाम की चादर तन पर अंतिम वस्तर हमारा हो, अंतिम सफर पे जब मैं निकलो, जैसिर शाम का नारा हो, पँच तक्ट्व मैं खो जाओं, जगाव खाट दाम हो, लब पे तेरा नाम हो, पूरे हाथ उढ़ा लेना पूरे और जोरदार दालिया बजागर बोलंगे श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी एनाथ नारा जनवासु देवा श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी एनाथ नारा जनवासु देवा पितमात स्वामी सक्खा हमारे एनाथ नारा जनवासु देवा श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी एनाथ नारा जनवासु देवा रदे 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 कृष्णा एक बात मेरी मानोगे बच्चों, मेरे छोटे भाईयों, मेरे बड़े भाईयों, एक बात मानोगे मेरी, मेरी एक बात मानोगे एक बार हाथ उठा कर बताओ, मानोगे, कुछ समझ में आया नहीं आया मुझे नहीं मालो, कल से एक काम जरूर करना, एक महिना करके देख लो, 28 त मेरी स् caboose mii से दाइना पाउं बाहर निकालना और एक जयकार लगाकर कौंसी जयकार हारे कर हुआ है इस इस किसी मी बड़ेसी बड़े वी द्योगोति से बड़े सेद्स但 जाना उस्की दयुर्यम मंनफा रख मandra लैक दाहिना पाउं अंदर रखना और आख बंद करके जैकार लगा कर हारे के सौदा वो होगा जो आप चाहोगे वो धरा का धरा रहे जाएगा किसी भी सुब काम में जाओ बच्ची को लड़का दिखाना है इसको बोल कर जाओ बाबा बच्ची मेरी यह तो सिर्फ तेरी माया है जो मेरे मेरा नाम है वरना बच्ची तेरी है तू जाने और तेरा बच्ची के माथे पर तिलक ठाकुर्जी का तिलक लगा का दाइना पाहर करके और यह जेकार लगा कर निकलना दिखना बाबा कृपा करेगा कि अबस जो भी फूटा फूटा मेरे पास था मैंने आपके सामने रखा कुछ गलत कहब तो छमा करना एक चीज मांगूगा बस जाते जाते एक ऐसी जयकार लगा दो ऐसी कि हिंदुस्तान में आज हजारों जगा बाबा ने किरतन करवाया गली-गली किरतन करवाया एक ऐसी जयकार लगा दो की मैं दिसीना तान कर कैसे को कि मैन पूरी जैकार मैंने आज तक कहीं नहीं देए कुआ पूरे हाथ उठा कर एक जयकार बल हारे कैसा हारे की चाथ बल्य बालाजी महराजि की भाथ बहुत अभाद जैस रिशाब